हेलो राइडर्स, कैसे हो आप सब? दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फोर न्यू बाइक के बारे में। अगर आप एक कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या फिर आप रेगुलर पर्पस के लिए एक न्यू स्पोर्ट बाइक परचेज करने का सोच रहे हो जो डेढ़ लाख के अंडर में हो, तो आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है। आज के इस वीडियो में आपको टॉप फोर बेस्ट बाइक के बारे में बताने वाला हूँ जो डेढ़ लाख के अंडर में आती है। और आज मैं जो बाइक के बारे में आपको बताने वाला हूँ, इन बाइक में आपको बढ़िया लुक, माइलेज और पावर देखने के लिए मिल जाता है। तो वीडियो को स्किप या मिस बिल्कुल मत करना। मेरा नाम है अनमोल और आप देख रहे हैं forwheels। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं नंबर एक वाली बाइक से। नंबर एक पे यामाहा की F Z S F I V three. दोस्तों अगर आपको एक ऐसी बाइक चाहिए जिसमें आपको बढ़िया लुक, माइलेज और अच्छा पावर परफॉर्मेंस देखने को मिल सके तो आप इस बाइक को परचेज कर सकते हैं। बात करेंगे बाइक के फ्रंट लुक के बारे में तो बाइक के फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलता है। बाइक के जो इंडिकेटर है वो आपको एलईडी में देखने के लिए मिलते हैं और बाइक के रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के अगर डिस्प्ले के बारे में बात करें तो बाइक में आपको डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आपको काफी सारे फीचर्स भी देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ stand alarm, USB charging port, turn by turn navigation जैसे फीचर्स देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक का जो कर्व वेट है वो 136 केजी है। अगर हम बाइक के ब्रेकिंग सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक में आपको डुअल डिस्क ब्रेक के साथ सिंगल चैनल एबीएस का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि सेफ्टी के पर्पज से काफी अच्छी बात है। बाइक में आपको तेरह लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाता है। ये बाइक आपको सिटी राइडिंग पे पचपन के एमपीएल का माइलेज आराम से दे देगी। बाइक के अगर इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में आपको वन फोर्टी नाइन सीसी का single cylinder four stroke four valve air cool engine देखने को मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा ट्वेल्व पॉइंट टू बीएचपी की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करेगा थर्टीन पॉइंट थ्री न्यूटन मीटर की। बाइक में आपको five speed gear box manual का सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। बात करेंगे इस बाइक के प्राइसिंग के बारे में तो ये बाइक आपको एक लाख अड़तालीस हजार के ऑन रोड प्राइस पे अवेलेबल हो जाएगी इंडिया में। दो नंबर पे हीरो की एक्सट्रीम one sixty R four. बात करेंगे सबसे पहले बाइक के इंजन के बारे में तो बाइक में आपको वन सिक्सटी थ्री सीसी का एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स बीएचपी की और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है फोर्टीन पॉइंट सिक्स न्यूटन मीटर की। बाइक में आपको फाइव स्पीड गियरबॉक्स मैनुअल का सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। बाइक के अगर फ्रंट लुक के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो आपको एलईडी में देखने के लिए मिलते हैं और बाइक के रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों बाइक में आपको काफी ज्यादा पावर देखने के लिए मिल जाता है। बाइक के अगर सस्पेंशन सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन देखने को मिलेगा और बाइक के रेयर में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों बाइक के अगर ब्रेकिंग सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक का जो कर्व वेट है वो वन फोर्टी फोर केजी है। बाइक में आपको बारह लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाता है। ये बाइक आपको सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पे चालीस से पैंतालीस के एमपीएल का माइलेज आराम से दे देगी। बाइक आपको ई ट्वेंटी मॉडल के साथ देखने के लिए मिलेगा, जो कि B S six phase two वाला इंजन है। अगर हम इस बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक आपको एक लाख बावन हजार के ऑन रोड प्राइस पे अवेलेबल हो जाएगा। बात करेंगे नंबर तीन वाली बाइक के बारे में तो वो है बजाज की पल्सर एन वन फिफ्टी। दोस्तों अगर आपको एक स्पोर्ट कैटेगरी की बेस्ट लुक, अच्छी माइलेज वाली और थोड़ी सी पावरफुल बाइक चाहिए तो आप इस बाइक को परचेज कर सकते हैं। बाइक में आपको प्रोजेक्टर एलईडी लाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो आपको एलईडी में देखने के लिए मिलेंगे और बाइक के रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों बजाज कंपनी ने इस बाइक में काफी सारे मेजर अपडेट्स भी किए हैं। अगर हम बाइक के मीटर कंसोल के बारे में बात करें तो बाइक में आपको डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें आपको काफी सारे फीचर्स भी देखने के लिए मिल जाता है, जैसे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ turn by turn navigation, USB charging port, stand alarm जैसे कई सारे फीचर्स। अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में आपको वन फोर्टी नाइन सीसी का single cylinder four stroke four valve air cooled engine देखने को मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 14.29 bhp की और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 13.5 न्यूटन मीटर। बाइक में आपको five speed gearbox manual का सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक, रेयर में आपको रेयर शॉक सस्पेंशन का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के अगर ब्रेकिंग सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक में आपको सिंगल चैनल ईबीएस का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों ये बाइक आपको सिटी राइडिंग पे पचास के का माइलेज आराम से दे देगी। बाइक में आपको चौदह लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाता है। बाइक आपको ई ट्वेंटी मॉडल के साथ देखने के लिए मिलेगा, जो कि B S six phase two वाला इंजन है। अगर हम इस बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक आपको एक लाख चालीस हजार के ऑन रोड प्राइस पे अवेलेबल हो जाएगा। नंबर चार वाली बाइक के बारे में बात करें तो वो है हीरो की एक्सट्रीम वन ट्वेंटी फाइव आर. दोस्तों बाइक का जो लुक और डिजाइन है बहुत ही ज्यादा शानदार है। बाइक में आपको टोटल तीन कलर ऑप्शन देखने को मिलता है। बाइक के अगर फ्रंट लुक के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो आपको एलईडी में देखने के लिए मिलेंगे और बाइक के रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के अगर इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में आपको वन ट्वेंटी फाइव सीसी का एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलेगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा इलेवन पॉइंट फोर बीएचपी की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करेगा टेन पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर की। बाइक में आपको फाइव स्पीड गियरबॉक्स मैनुअल का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक में आपको दस लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाएगा। ये बाइक आपको साठ के एमपीएल का माइलेज आराम से दे देगी। अगर हम बाइक के ब्रेकिंग सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक में आपको आईबीएस और सिंगल चैनल ईबीएस का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के फ्रंट में आपको थर्टी सेवन एमएम के टेलीस्कोपिक फोक और रेयर में आपको हाइड्रोलिक शॉक ऑब्जर्वर का सस्पेंशन सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के अगर टायर साइज के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में आपको नब्बे सेक्शन का टायर देखने को मिलेगा। बाइक के रेयर में आपको एक सौ बीस सेक्शन का व्हाइट टायर देखने के लिए मिल जाएगा। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो बाइक में आपको डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक आपको ई ट्वेंटी मॉडल के साथ देखने के लिए मिलेगा, जो कि B S six phase two वाला इंजन होगा। अगर हम इस बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक आपको एक लाख पंद्रह हजार के प्राइस पॉइंट पर अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों आपको इन सभी बाइक में से कौन सी बाइक अच्छी लगी नीचे comment बॉक्स में लिख के जरूर जाना। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को जरूर।